Hello friends, welcome to Educational Mandir. Friends, आज की वीडियो में कल आरपीएससी संस्कृत विभाग हेडमास्टर का जो एग्जाम हुआ था उसके answer key हम देखने वाले हैं। तो चलिए शुरू करते हैं। पहला क्वेश्चन है, बलबन को नाइब ए मुमालिक का पद किस शासक के शासनकाल में प्राप्त हुआ? ऑप्शन है इल्तुतमिश, मसूद शाह, नसीरुद्दीन महमूद, बहराम शाह। तो ये प्राप्त हुआ था बहराम शाह के शासनकाल में, ऑप्शन फोर। महात्मा गांधी ने किसे उत्तर दिनांकित चेक कहा था? तो महात्मा गांधी ने जो है वो क्रिप्स मिशन को उत्तर दिनांकित चेक कहा था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, नीचे दिए गए हड़प्पाकालीन स्थलों को उन राज्यों से सुमेलित कीजिए जहां स्थल अवस्थित हैं। ऑप्शन ए आलमगीरपुर जो कि उत्तर प्रदेश में है, धोलावीरा गुजरात में है, राखीगढ़ी हरियाणा और कालीबंगा राजस्थान में है। तो इस तरह से जो इसका राइट आंसर है वो है ऑप्शन ए। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मोखरी यूप अभिलेख दो सौ दो सौ अड़तीस ईस्वी निम्न में से कहाँ से प्राप्त हुए हैं? बड़ली, बरनाला, बड़वा, बैराठ। तो ये हमें प्राप्त हुए हैं बड़वा से, ऑप्शन थ्री। नेक्स्ट है, स्वामी दयानंद सरस्वती ने सत्यार्थ प्रकाश को कहाँ लिखा था? स्वामी दयानंद सरस्वती ने जो है वो सत्यार्थ प्रकाश को उदयपुर में लिखा था, ऑप्शन फोर। नेक्स्ट है, निम्न में से कौन सी चित्रकला शैली मुगल चित्रकला से सर्वाधिक प्रभावित हुई? तो जयपुर शैली जो है वो सर्वाधिक प्रभावित हुई। नेक्स्ट है, सुमेलित कीजिए, शहर व छतरियां दी गई हैं। तो जयपुर में जो है वो है गैटोर, जोधपुर में जसवंत थड़ा, कोटा छत्रविलास और जैसलमेर में बड़ा बाग छतरियाँ जो है अवस्थित हैं। तो इस तरह से जिसका राइट आंसर है वो है ऑप्शन थ्री। नेक्स्ट है, स्वतंत्रता आंदोलन के दौरान राष्ट्रीय शोक दिवस कब आयोजित किया गया था? जलियांवाला बाग हत्याकांड के दिन, कांग्रेस के सूरत अधिवेशन के दिन, भारत विभाजन के दिन, बंगाल विभाजन लागू होने के दिन। तो ये जो राष्ट्रीय शोक दिवस है ये आयोजित किया गया था बंगाल विभाजन के लागू होने के दिन, ऑप्शन फोर। नेक्स्ट क्वेश्चन है, फ्रैंकफर्ट की संधि कब संपन्न हुई? ये संधि जो है वो संपन्न हुई थी 10 मई 1871 में, ऑप्शन वन। अठारह सौ सतासी ईस्वी में स्थापित देव समाज की स्थापना किसने की थी? तो इसकी स्थापना की थी शिव नारायण अग्निहोत्री ने, ऑप्शन फोर। राजस्थान की बनास संस्कृति संबंध है। बनास संस्कृति जो है वो संबंधित है ताम्रपाषाण काल से, ऑप्शन थ्री। अगला है, रूपाजी एवं कृपाजी धाकड़ नामक दो किसान किस कृषक आंदोलन के दौरान शहीद हुए? ये शहीद हुए थे बेगू किसान आंदोलन के दौरान, ऑप्शन टू। नेक्स्ट क्वेश्चन है, राजवंश जो अलाउद्दीन के आक्रमण के समय देवगिरी पर शासन कर रहा था वह है, तो वह है यादव वंश, ऑप्शन टू। नेक्स्ट क्वेश्चन है, द्वितीय विश्व युद्ध में जापान ने औपचारिक रूप से कब आत्मसमर्पण किया था? तो जापान ने जो है वो 2 सितंबर 1945 ईस्वी को में जो है वो औपचारिक रूप से आत्मसमर्पण किया था। दूधवा खारा किसान आंदोलन किस राज्य से संबंधित था? ये जो दूधवा खारा किसान आंदोलन है, ये संबंधित था बीकानेर से, ऑप्शन टू। धुलेव में स्थित प्रसिद्ध मंदिर जैन धर्म के किस तीर्थंकर को समर्पित है? ये समर्पित है ऋषभ देव को, ऑप्शन फोर। किस मौर्यकालीन स्तंभ के शीर्ष पर एक विशाल हाथी का अंकन है? तो विशाल हाथी का जो अंकन है वो है संकीसा पर, ऑप्शन वन। नेक्स्ट है, औद्योगिक क्रांति के दौरान सड़क निर्माण का नया तरीका निम्नलिखित में से किसने खोजा? Henry Cort, Charles Goodyear, Abraham Derby, Macadam. तो मकादम के द्वारा जो है वो खोजा गया था। प्रतिहारों की कौन सी शाखा सर्वाधिक पुरातन मानी जाती है? सर्वाधिक पुरातन जो मानी जाती है वो है मंडोर शाखा, ऑप्शन थ्री। जिन भद्र सूरी ग्रंथ भंडार राजस्थान में किस जिले में संरक्षित है? ये संरक्षित है जैसलमेर में, ऑप्शन थ्री। नेक्स्ट क्वेश्चन है, वॉल स्ट्रीट संकट के समय ब्लैक मंगलवार घटना कब घटित हुई? ये घटना घटित हुई थी उनतीस अक्टूबर उनतीस अक्टूबर उन्नीस सौ उनतीस, ऑप्शन वन। नेक्स्ट है 1822 में बनाई गई मेरवाड़ा बटालियन का मुख्यालय था। तो इसका जो मुख्यालय था वो था ब्यावर में, ऑप्शन टू। अगला क्वेश्चन है, बीकानेर संग्रहालय में प्रदर्शित महिषासुर मर्दिनी की लाल मिट्टी की मूर्ति मूलतः कहाँ से प्राप्त हुई? यह जो है वो प्राप्त हुई है भटनेर से, ऑप्शन वन। नेक्स्ट है, राजस्थान में सीताबाड़ी का मेला किस कस्बे के निकट आयोजित होता है? तो ये आयोजित होता है केलवाड़ा के निकट, ऑप्शन फोर। कुचामनी ख्याल के प्रवर्तक हैं शाह अली, तेज कवि, लच्छीराम, नानूराम। तो लच्छीराम जो है वो कुचामनी ख्याल के प्रवर्तक हैं। अरविंद घोष के द्वारा रचित भवानी मंदिर निम्न में से किस रचना से प्रेरित थी? तो ये प्रेरित थी आनंद मठ से, ऑप्शन फोर। अगला क्वेश्चन है, विजयनगर साम्राज्य में तेलुगु कविता के पितामह की उपाधि से किसे सम्मानित किया गया था? तो तेलुगु कविता के पितामह की उपाधि से सम्मानित किया गया था अल्लसानी पेदन को, ऑप्शन थ्री। नेक्स्ट है, निम्न में से कौन सा युग्म सुमेलित नहीं है? सूर्यमल मिशन वंशोदय, यही जो है वो सुमेलित नहीं है। पद्मनाभ कानड़ देव प्रबंध सही है। कर्णीदान सूरज प्रकाश मंडन राज वल्लभ। इसका जो राइट आंसर है वो है ऑप्शन ए। नेक्स्ट है, गुप्त सम्राट चंद्रगुप्त द्वितीय के संदर्भ में कौन सा कथन सत्य है? ऑप्शन वन, उसके शासनकाल में चीनी यात्री फाहियान भारत आया था, ये सत्य कथन है। वह शकों द्वारा पराजित हो गया था, यह कथन गलत है। वह बौद्ध धर्मावलंबी था, ये भी गलत है। संस्कृत तथा संस्कृत कथा साहित्य कथासरित सागर चंद्रगुप्त द्वितीय के समय ही रचा गया था, ये भी गलत है। तो ऑप्शन वन जो है वो इसका राइट आंसर है। नेक्स्ट है, राणा कुंभा की मृत्यु हुई थी। तो राणा कुंभा की मृत्यु जो है वो कुंभलगढ़ में हुई थी, ऑप्शन फोर। फ्लाइंग स्टल का आविष्कार किसने किया? तो जॉन के ने जो है वो फ्लाइंग स्टल का आविष्कार किया था। नेक्स्ट है, हरिसेन द्वारा रचित प्रयाग प्रशस्ति की भाषा है। तो संस्कृत भाषा में जो है वो प्रयाग प्रशस्ति को रचा था। किस तमिल महाकाव्य में कोवलन और माधवी की कथा दी गई है? तो कोवलन और माधवी की कथा जो है वो दी गई है शिल्पाधिकारम में, ऑप्शन ए। नेक्स्ट है, साबरमती आश्रम से सागर तट के दांडी मार्च में कुल कितनी महिलाओं ने भाग लिया था? इसमें आठ महिलाओं ने जो है वो भाग लिया था। निम्नलिखित में से कौन सा सुशिर वाद्य है? सूरमंडल, सतारा, रावण हत्था, जंतर। सतारा जो है वो सुशिर वाद्य है। नेक्स्ट है, सुमेलित कीजिए। महाजनपद और उनकी राजधानी दी गई है। तो मत्स्य की राजधानी है विराटनगर, अंग की चंपा, वत्स, कौशाम्बी, अवंती, उज्जैनी। तो इस तरह से जो इसका राइट आंसर है वो है ऑप्शन वन। नेक्स्ट क्वेश्चन है, रामस्नेही संप्रदाय की शाहपुरा शाखा के संस्थापक कौन थे? इसके संस्थापक थे Ramcharan ji, option one. Next question है, गोपीलाल यादव, ठाकुर देशराज एवं रेवती शरण उपाध्याय राजस्थान के किस प्रजामंडल किस प्रजामंडल आंदोलन से संबंध रहे हैं? ये संबंधित हैं भरतपुर प्रजामंडल से, ऑप्शन दो। कन्यावध को गैर कानूनी घोषित करने वाली राजस्थान की पहली रियासत थी। तो पहली रियासत थी कोटा, ऑप्शन वन। यह किसने कहा यदि रूसो न हुआ होता तो फ्रांसीसी क्रांति संभव न होती? यह कथन जो है वो नेपोलियन बोनापार्ट के द्वारा कहा गया है, ऑप्शन फोर। नेक्स्ट है, निम्नांकित में से कौन राजवंश के कौन राजस्थान के पहले ऐसे मुख्यमंत्री रहे हैं जो मुख्यमंत्री पद की शपथ लेते समय विधानसभा के सदस्य नहीं थे? तो वो हैं अशोक गहलोत, ऑप्शन वन। निम्नांकित में से कौन राजस्थान में मंत्रिपरिषद की बैठक का स्थान और समय निर्दिष्ट करता है? संसदीय कार्य मंत्री, मुख्य सचेतक, राज्यपाल, मुख्यमंत्री। तो ये करता है मुख्यमंत्री, ऑप्शन फोर। नेक्स्ट है, निम्नांकित में से कौन राजस्थान से राज्यसभा में सबसे ज़्यादा अवधि के लिए प्रतिनिधित्व करने वाली महिला सांसद है? तो इनमें से जो शारदा भार्गव हैं, वो सर्वाधिक अवधि के लिए जो है वो प्रतिनिधित्व करने वाली महिला सांसद हैं। ऑप्शन फोर। नेक्स्ट, निम्नांकित में से कौन सी राष्ट्रपति के पद के लिए शर्तें हैं? ऑप्शन वन, वह भारत का नागरिक है, वह पैंतीस वर्ष की आयु पूरी कर चुका है, वह अन्य नेताओं, वह अन्य कोई लाभ का पद धारण नहीं करेगा, वह बिना किराया दिए अपने शासकीय निवासों के उपयोग का हकदार होगा। तो इसमें से ऑप्शन थ्री और जो फोर है, ऑप्शन थ्री और फोर जो है वो राष्ट्रपति पद के लिए शर्तें हैं, तो इसलिए इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन वन। नेक्स्ट क्वेश्चन है, राजस्थान विधानसभा का अध्यक्ष निम्नांकित में से किस समिति का पदेन अध्यक्ष होता है? प्रश्न संदर्भ समिति, अधीनस्थ विधान समिति, नियम समिति और नियम उप समिति, विशेषाधिकार समिति। तो वो है ऑप्शन थ्री, नियम समिति और नियम उप समिति। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नांकित में से कौन सा युग्म मूल कर्तव्यों के संदर्भ में सही नहीं है? ऑप्शन वन, त्याग स्त्रियों के सम्मान के विरुद्ध प्रथाओं का, ये सही है। निर्माण भारत के सभी लोगों में समरसता और समान भ्रातृत्व की भावना, ये भी सही है। परिरक्षण भारत की प्रभुता, एकता और अखंडता की रक्षा का, ये जो है वो सही नहीं है। विकास वैज्ञानिक दृष्टिकोण, मानववाद और ज्ञानार्जन तथा सुधार की भावना का, ये सही है। तो इसका राइट आंसर है ऑप्शन थ्री। नेक्स्ट है, निम्नांकित में से किसने राज्यसभा के सदस्य रहते हुए प्रधानमंत्री के रूप में शपथ ली है? Shrimati Indira Gandhi, H D Deve Gowda, Indra Kumar Gujral, Manmohan Singh. सही विकल्प का चयन कीजिए। तो इनमें से जो है वो सभी ने ली है। Option one, two, Indra Kumar Gujral और मनमोहन सिंह, सभी ने जो है वो राज्यसभा के सदस्य रहते हुए प्रधानमंत्री के रूप में शपथ ली है। तो इस तरह से इसका राइट आंसर है ऑप्शन थ्री। नेक्स्ट है, भारत के संविधान के संशोधन प्रक्रिया के संदर्भ में कौन सा कथन सही है? ऑप्शन है, संविधान में संशोधन संसद के किसी भी सदन में इस प्रयोजन हेतु विधायक पुनः स्थापित करके ही प्रारंभ किया जा सकता है, ये सही कथन है। संविधान के संशोधन हेतु किसी विधेयक को संसद में पुनः स्थापित करने के लिए राष्ट्रपति की पूर्व स्वीकृति आवश्यक है, ये जो है वो सही नहीं है। ऑप्शन थ्री, राष्ट्रपति संविधान संशोधन विधेयक पर निषे-, निषेधाधिकार का प्रयोग नहीं कर सकता है, ये भी सही कथन है। संविधान संशोधन विधेयक पर संसद की संयुक्त बैठक नहीं बुलाई जा सकती है, ये भी सही है। तो इस तरह से जो इसका राइट आंसर है वो है ऑप्शन फोर। नेक्स्ट है, श्रेया सिंघल बनाम यूनियन ऑफ इंडिया वाद किससे संबंधित है? अभिव्यक्ति की स्वतंत्रता के मौलिक अधिकार से, मत देने और चुनाव लड़ने के अधिकार से, आईपीसी की धारा चार सौ अठानवे क के दुरुपयोग के रोकने के निर्देशों से, एक लड़की का अपनी पसंद के व्यक्ति से विवाह करने के अधिकार से। तो ये जो है वो संबंधित है ऑप्शन वन, अभिव्यक्ति की स्वतंत्रता के मौलिक अधिकार से। नेक्स्ट है, सहकारी सोसाइटियाँ विषय है अवशिष्ट शक्ति का, समवर्ती सूची का, संघ सूची का, राज्य सूची का। तो सहकारी सोसाइटियाँ जो है वो समवर्ती सूची का विषय है। नेक्स्ट है, भारत निर्वाचन आयोग द्वारा जारी नवीनतम अधिसूचना के अनुसार राजस्थान में निम्नांकित में से कौन से राजनीतिक दल को राज्यीय दल के रूप में मान्यता प्राप्त है? इसके ऑप्शंस हैं राष्ट्रीय लोकतांत्रिक पार्टी, भारतीय ट्राइबल पार्टी, राष्ट्रीय लोक दल। तो इनमें से राष्ट्रीय लोकतांत्रिक पार्टी को जो है वो मान्यता प्राप्त है। तो इस तरह इसका राइट आंसर है ऑप्शन वन। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नांकित में से किसे सबसे पहले राजस्थान के राज्यपाल का अतिरिक्त कार्यभार दिया गया? टीवी राजेश्वर, कैलाशपति मिश्र, धनिक लाल मंडल, स्वरूप सिंह। तो स्वरूप सिंह को जो है वो दिया गया था, ऑप्शन फोर। निम्नलिखित में से राज्य की नीति के निर्देशक तत्वों के संबंध में कौन सा युग्म सही नहीं है? ऑप्शन वन, अनुच्छेद उनचास, चौवालीसवां संशोधन अधिनियम उन्नीस सौ अठहत्तर, यही जो है वो सही नहीं है। अनुच्छेद तिरालीस ख संतानवेवां संशोधन अधिनियम 2011, ये सही है। अनुच्छेद पैंतालीस, छियासीवां संशोधन अधिनियम 2002, ये भी सही है। अनुच्छेद तिरालीस क बयालीसवां संशोधन उन्नीस सौ छिहत्तर, ये भी सही है। तो इस तरह से ऑप्शन वन जो है वो इसका राइट आंसर है। नेक्स्ट है, भारत के मुख्य न्यायमूर्ति उच्चतम न्यायालय को दिल्ली के अलावा अन्य स्थान पर अधिविष्ट करना चाहते हैं, इसके लिए उसे जरूरी है राष्ट्रपति का आशय, राष्ट्रपति की सहमति, राष्ट्रपति का अनुमोदन, राष्ट्रपति की अनुमति। तो राष्ट्रपति का अनुमोदन जो है वो जरूरी है, ऑप्शन थ्री। नेक्स्ट है, निम्नांकित में से कौन राजस्थान विधानसभा की पहली महिला सदस्य थी? कमला बेनीवाल, यशोदा देवी, सुमित्रा सिंह, गंगा देवी। तो यशोदा देवी जो है वो पहली महिला सदस्य थी, ऑप्शन टू। नेक्स्ट है, मंडल आयोग द्वारा राष्ट्रपति को अपनी रिपोर्ट कब प्रस्तुत की गई? इकतीस दिसंबर 1980, 30 नवंबर 1990, 20 नवंबर उन्नीस सौ नवासी और 20 दिसंबर सत्रह उन्नीस सौ अठहत्तर। तो ये प्रस्तुत की गई थी इकतीस दिसंबर 1980, ऑप्शन वन। नेक्स्ट है, निम्नलिखित में से किस विषय पर विधान पुनर्स्थापित करने हेतु राष्ट्रपति की पूर्व मंजूरी या सिफारिश की आवश्यकता नहीं होती है?
नए राज्यों के निर्माण या वर्तमान राज्यों की सीमाओं में परिवर्तन आदि से संबंधित विधेयक, वित्त विधेयक, व्यापार की स्वतंत्रता पर निर्बंधन अधिरोपित करने वाले राज्य विधेयक और नागरिकता के अधिकार के विनियमन से संबंधित विधेयक। तो इसमें से जो सही है वो है ऑप्शन थ्री, व्यापार की स्वतंत्रता पर निर्बंधन अधिरोपित करने वाले राज्य विधेयक। नेक्स्ट क्वेश्चन है, उन्नीस सौ सतहत्तर के लोकसभा के साधारण निर्वाचन में सबसे अधिक स्थान हासिल करने वाला राजनीतिक दल था भारतीय जनसंघ, भारतीय लोक दल, जनता पार्टी, भारतीय जनता पार्टी। तो वो दल था option three, Janata party, option three. निम्नांकित में से कौन सा अनुच्छेद उसी अवस्था में प्रभावी होगा जब लोकसभा भंग न हो अथवा उसका सत्रावसान न हुआ हो? तो ये होगा अनुच्छेद पिचहत्तर तीन में, ऑप्शन थ्री। नेक्स्ट है, राजस्थान पंचायती राज संशोधन अधिनियम 2019 द्वारा राजस्थान पंचायती राज अधिनियम उन्नीस सौ चौरानवे की किस धारा के प्रावधानों में संशोधन किया गया था? तो ये किया गया था धारा 19 के प्रावधानों में, ऑप्शन वन। 2019 के लिए ease of doing business index में भारत का स्थान था, तो इसमें जो है वो भारत का स्थान था तिरसठवां, ऑप्शन फोर। नेक्स्ट है, वर्ष 2020-21 के लिए अग्रिम अनुमानों के अनुसार सेवा क्षेत्र का राजस्थान के राज्य घरेलू उत्पाद में योगदान है, तो इसका जो योगदान है वो है पैंतालीस पॉइंट फोर थ्री प्रतिशत, ऑप्शन टू। नेक्स्ट है, राजस्थान में 2018-19 के दौरान पशुपालन विभाग द्वारा की गई प्रमुख पहल है भामाशाह पशु बीमा योजना, अविका कवच बीमा योजना, नवजीवन योजना, पालनहार योजना। तो ये सभी जो हैं वो हैं ऑप्शन वन, अविका कवच बीमा योजना, नवजीवन योजना और पालनहार योजना। तो इसका राइट आंसर है ऑप्शन वन। नेक्स्ट है, मुख्यमंत्री युवा संबल योजना के तहत शिक्षित बेरोजगार युवाओं के लिए बेरोजगारी भत्ते को संशोधित कर फरवरी 2019 से प्रभावी कर दिया गया है, जो कि है तो वो है पुरुष मात्र लाभार्थी, पुरुष पात्र लाभार्थियों को तीन हजार रुपये प्रति माह भत्ता मिलेगा, ऑप्शन थ्री। नेक्स्ट है, निवेश बंधु पोर्टल का संबंध जिस क्षेत्र से है वह है खाद्य प्रसंस्करण, विदेश व्यापार, विदेशी व्यापार, एमएसएमई और बीमा। तो वो है खाद्य प्रसंस्करण उद्योग, ऑप्शन वन। नेक्स्ट है, निम्नलिखित में से भारत सरकार द्वारा बनाए गए तीन कृषि सुधार कानून 2020 में शामिल नहीं है। कृषक सशक्तिकरण व संरक्षण समझौता, कीमत आश्वासन आश्वासन एवं फार्म सेवा अधिनियम 2020, आवश्यक वस्तु अधिनियम 2020, आवश्यक सेवा अधिनियम 2020, कृषक उत्पाद व्यापार एवं वाणिज्य अधिनियम 2020। तो इसमें जो शामिल नहीं है वो है ऑप्शन थ्री, आवश्यक सेवा अधिनियम 2020। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से भारत में 2011 की जनगणना के अनुसार राज्यों का लिंगानुपात की दृष्टि से आरोही क्रम रहा है। तो ये क्रम है option four, Chhattisgarh, Andhra Pradesh, Tamil Nadu, Kerala. Option four जो है वो राइट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत में निम्नलिखित में से कौन सा क्षेत्र सकल वर्धित मूल्य में एक अपवाद हिस्सा है जिसका अंश वित्तीय वर्ष 2012 में 2.3 प्रतिशत से बढ़कर वित्तीय वर्ष 2021 में 2.7 प्रतिशत हो गया? ये है बिजली, गैस, पानी की आपूर्ति और उपयोगिता सेवाएं, ऑप्शन थ्री। नेक्स्ट है, वर्ष 2020-21 में चौथे अग्रिम अनुमान के अनुसार देश में अनुमानित कुल खाद्यान्न उत्पादन है। तो ये है 308.65 मिलियन टन, ऑप्शन वन। नेक्स्ट है, देश में 2018-19 में पीरियोडिक लेबर फोर्स सर्वे के अनुसार बेरोजगारी दर कितने प्रतिशत रही है? ये रही है 5.8 प्रतिशत, ऑप्शन टू। 2019 में शुरू की गई प्रधानमंत्री किसान सम्मान निधि योजना प्रदान करती है। तो ये प्रदान करती है लाभार्थियों के बैंक खातों में तीन किस्तों में जारी छः हज़ार रुपये प्रति वर्ष की राशि दी जाती है, ऑप्शन फोर। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत में प्रावधानिक अनुमानों के अनुसार वर्ष 2019-20 में प्रति व्यक्ति शुद्ध राष्ट्रीय आय अनुमानित है। तो ये अनुमानित है एक लाख चौंतीस हज़ार दो सौ छब्बीस रुपये, ऑप्शन वन। नेक्स्ट क्वेश्चन है, 2011 की जनगणना के अनुसार राजस्थान में सर्वाधिक शहरी साक्षरता दर थी। तो जयपुर की जो है वो सर्वाधिक शहरी साक्षरता दर थी, ऑप्शन फोर। नेक्स्ट है, 26 अक्टूबर 2020 को नई दिल्ली में राज्य के किस शहर को best heritage destination in the country का पुरस्कार प्राप्त हुआ है? तो ये पुरस्कार प्राप्त हुआ है जयपुर को, ऑप्शन फोर। नेक्स्ट है, अम्ब्रेला योजना के तहत प्रधानमंत्री किसान संपदा योजना मंत्रालय विभिन्न अवयव योजनाओं को लागू कर रहा है, निम्न में से कौन से शामिल नहीं है? तो इनमें जो शामिल नहीं है वो है पिछड़े हुए जिलों में सिंचाई परियोजनाओं की स्थापना, ऑप्शन टू। आज की वीडियो में बस हम यहीं तक देखेंगे, आगे के क्वेश्चन जो है वो नेक्स्ट वीडियो में देखेंगे। धन्यवाद।